स्कोडा इंडिया ने भारतीय बाजार में हमेशा से अच्छी कारें लाई है। कंपनी ने भारत में ओक्टाविया के साथ प्रवेश किया था, जिसे खूब पसंद किया गया था। यह अभी भी अपने आप एक लेजेंड है। इसके बड़े बाजार में लॉरा, सुपर्ब व रैपिड जैसे तीन मॉडल्स को लाया गया। सेडान मॉडल्स कंपनी की सबसे मजबूत हिस्सा है और कंपनी ने एक और नया सेडान भारतीय बाजार में ला दिया है। स्कोडा ने इसका स्लाविया रखा है, जो कि स्कोडा रैपिड की जगह लेने वाला है। रैपिड एक शानदार मिडसाइज सेडान है और इसकी जगह लेने के लिए स्कोडा को उससे भी बेहतर कार बनाने की जरूरत है। यहाँ पर स्लाविया की एंट्री होती है। चेक भाषा में इस कार के नाम का मतलब ग्लोरी, महिमा होता है। हाल ही में वर्ल्ड स्टेटिक प्रीमियर में इस सेडान को देखने का मौका मिला। कैसी है स्कोडा स्लाविया? आइए जाने डॉट डिजाइन व स्टाइल। यह कहने में कोई दो राय नहीं है कि स्लाविया अपने सेगमेंट में सबसे शानदार लगती है। यह बिल्कुल सेडान की तरह लगती है और स्कोडा के सभी डिजाइन देखने को मिलते हैं। सामने सिग्नेचर बटरफ्लाई ग्रिल व क्रोम दिया गया है। इसमें गोलाकार फोग लाइट में हेलोजन बल्ब दिए गए हैं और इसके पास उल्टा एल आकार का एलिमेंट दिया गया है। बोनट पर कुछ कैरेक्टर लाइन देखने को मिलते हैं जो इस सेडान को मस्क्यूलर लुक देते हैं, साथ ही देखने में आकर्षक बनाता है। स्लाविया के साइड हिस्से में और भी कैरेक्टर लाइन देखने को मिलते हैं। नीचे की विंडो लाइन को क्रोम में रखा गया है और यह सी पिलर के पास बूमरैंग आकार के पास खत्म होता है। डोर हैंडल में भी क्रोम देखने को मिलता है। डॉट इसके साथ ही पीछे हिस्से तरफ रूफलाइन स्लोप हो रहा है और यह स्पोर्टी कूपे जैसा लुक देता है। इसमें शार्क फिन एंटीना भी दिया गया है। स्कोडा स्लाविया में 16 इंच के पहिए दिए गए हैं और जिस मॉडल को हमने चलाया उसमें डुअल टोन डायमंड कट पहिए लगाए गए हैं। स्कोडा का कहना है कि स्लाविया में तीन अलॉय व्हील का विकल्प दिया जाएगा। निचले वेरिएंट में अन्य व्हील डिजाइन दिए जाएंगे। डॉट वेरिएंट व रंग विकल्प। स्कोडा स्लाविया को तीन वेरिएंट में उपलब्ध कराया गया है, जिसमें पांच रंग का चुनाव किया जा सकता है। डॉट स्कोडा स्लाविया रंग विकल्प tornado red, candy white, carbon steel, reflex silver, crystal blue. इसका कार्बन स्टील रंग क्लासी लगता है, वहीं टोर्नेडो रेड बेहद आकर्षक लगता है। हमें कैंडी व्हाइट व रिफ्लेक्स सिल्वर को सामने से देखने को नहीं मिला। हमने क्रिस्टल ब्लू रंग को बेहद ध्यान से देखा और यह रंग रखने लायक है। यह रंग बेहद आकर्षक लगता है और साथ ही इस रंग को सिर्फ स्लाविया में उपलब्ध कराया गया है।
Skoda Slavia variant active ambition style interior Skoda की कारें अपने शानदार व आरामदेह इंटीरियर के लिए जानी जाती है और स्लाविया भी उनमें से अलग नहीं है। जैसे ही आप दरवाज़ा खोलते हैं तो आपको बेहद स्पेस वाला डुअल टोन इंटीरियर मिलता है। आपको तुरंत ही किसी प्रीमियम कार में बैठने का एहसास होता है। सबसे पहले आपका ध्यान इसके दो स्पोक वाले स्टीयरिंग पर जाता है। यह स्कोडा कुशाक से लिया गया है और इसमें म्यूजिक व कॉल के लिए बटन दिए गए हैं। स्टीयरिंग व्हील पर नॉब को सिल्वर रंग में रखा गया है और यह इस कार को और भी प्रीमियम लुक देता है। चूँकि यह टॉप स्पेक मॉडल है, जो सात स्पीड डीएसजी के साथ आता है। स्टीयरिंग व्हील के पीछे में पैडल शिफ्टर दिया गया है। डॉट इसका 8 इंच टीएफटी स्क्रीन इंस्ट्रूमेंटेशन का काम देखता है। यह डिजिटल इंस्ट्रूमेंटेशन डिस्प्ले कई जानकारी डिस्टेंस टू एम्प्टी, वर्तमान माइलेज, औसत माइलेज, फ्यूल स्तर, ओडोमीटर, स्पीडोमीटर आदि की जानकारी देता है, जो प्रीमियम और फैंसी लगता है। इसका डैशबोर्ड हार्ड टच प्लास्टिक का तैयार किया गया है और इसके मध्य में इंफोटेनमेंट सिस्टम को रखा गया है। यह एक 10 इंच यूनिट है और स्मार्टफोन को पूरी तरह से कनेक्टिविटी का विकल्प देता है। इसमें एंड्रॉयड ऑटो व एप्पल कारप्ले दिया गया है। साउंड के लिए हाई क्वालिटी स्पीकर दिए गए हैं तथा टॉप वेरिएंट में सबवूफर भी दिया गया है। इंफोटेनमेंट स्क्रीन के नीचे सेंटर एसी वेंट्स व उसके नीचे एयर कंडीशनिंग के लिए कंट्रोल दिए गए हैं। यहाँ पर एसी को कंट्रोल करने के लिए कोई बटन, नॉब या स्लाइडर नहीं दिया गया है। इसमें हैप्टिक टच पैनल दिया गया है। एसी कंट्रोल पैनल व टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम का टच प्रतिक्रिया अच्छी है और उपयोग करने में आसान है। इसका सेंटर कंसोल प्रीमियम है और गियर लीवर में नया लेदर बूट दिया गया है। गियर लीवर को घेरे हुए पियानो ब्लैक पैनल में कुछ बटन दिए गए हैं, जो इस सेडान के कई फीचर्स को कंट्रोल करने का काम करते हैं। डॉट डैशबोर्ड के दोनों किनारों दिए गए एसी वेंट्स गोलाकार है और इसमें एम्बिएंट लाइटिंग भी दी गई है। यह समान डुअल टोन पीछे हिस्से में भी देखने को मिलता है। डॉट चेसिस, इंजन व स्पेसिफिकेशन स्कोडा स्लाविया कंपनी की एम क्यू बी ए शून्य I N platform पर आधारित है और कंपनी की इंडिया दो दशमलव शून्य योजना के तहत लॉन्च होने वाली दूसरी उत्पाद है। यह एक ग्लोबल प्लेटफॉर्म पर आधारित मॉडल है, जिसे भारतीय बाजार के लिए कस्टमाइज किया गया है। ऐसे में कहा जा सकता है कि बहुत सारे पार्ट्स का आदान प्रदान किया जा सकता है। इसके परिणाम स्वरूप इंजन व गियर बॉक्स स्कोडा कुशाक से लिए गए हैं।
आपको इस सेडान में दो इंजन व तीन गियरबॉक्स विकल्प मिलता है। स्कोडा स्लाविया में एक दशमलव शून्य लीटर टर्बो पेट्रोल व एक दशमलव पाँच लीटर टर्बो पेट्रोल इंजन दिया गया है। डॉट इसका एक दशमलव शून्य लीटर तीन सिलेंडर इंजन पाँच हज़ार आर पी एम पर एक सौ तेरह दशमलव पाँच बी एच पी का पावर व एक हज़ार सात सौ पचास से चार हज़ार पाँच सौ आर पी एम के बीच एक सौ अठहत्तर न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इस इंजन में छह स्पीड मैनुअल व छह speed torque converter automatic gear box दिया गया है। इसके बाद बड़ा इंजन आता है, जो कि अधिक शक्तिशाली भी है। यह चार सिलेंडर एक दशमलव पाँच लीटर इंजन है, जो 5000 आरपीएम पर 148 बीएचपी का पावर व 1500 आरपीएम पर 250 न्यूटन मीटर का टार्क प्रदान करता है। इस इंजन में छह स्पीड मैनुअल व सात स्पीड डीएसजी गियरबॉक्स दिया गया है। यह इंजन शानदार परफॉर्मेंस देता है और हम जल्द ही इसे चलाने वाले हैं। बड़े इंजन विकल्प के साथ Skoda Slavia midsize sedan segment में सबसे ताकतवर मॉडल बन जाती है। डॉट स्कोडा स्लाविया की सभी सीटें छिद्रित हैं। हालाँकि आगे की दोनों सीटों में वेंटिलेशन फीचर भी है। कार की सीटों को लंबे समय तक यात्रा करने के लिए डिजाइन किया गया है। स्कोडा स्लाविया का पिछले हिस्सा भी काफी स्पेसियस है। इस सेडान में दो हज़ार छह सौ इक्यावन मिमी का व्हील बेस है, जो इस सेगमेंट में सबसे अधिक है। स्लाविया में यात्रियों को भरपूर लेग रूम और नी रूम भी मिलता है। स्कोडा स्लाविया की चौड़ाई एक हज़ार सात सौ बावन मिमी है, जो सेगमेंट में सबसे अधिक है और इस वजह से इसे कार की दूसरी पंक्ति की सीटों में तीन लोग आराम से बैठ सकते हैं। डॉट स्टोरेज स्पेस के मामले में भी स्कोडा स्लाविया काफी बेहतर सेडान है। इसमें पीछे के यात्रियों के लिए सीट पर फोल्ड डाउन आर्मरेस्ट भी मिलता है और इसमें कप होल्डर भी हैं। डैशबोर्ड में एक छोटा सा स्टोरेज स्पेस है और सेंटर कंसोल, डोर पॉकेट्स में स्टोरेज स्पेस है और रियर सीट में हैच के जरिए बूट एक्सेस किया जा सकता है। कुल मिलाकर यह एक व्यवहारिक सेडान है। बूट की बात करें तो स्कोडा स्लाविया में 521 लीटर का बूट स्पेस है, जो इस सेगमेंट में सबसे बड़ा है। पीछे की सीट को फोल्ड डाउन किया जा सकता है, जिससे इसके बूट स्पेस को 1050 लीटर तक बढ़ाया जा सकता है। एक मध्यम आकार की सेडान के लिहाज से इसमें काफी बड़ा बूट स्पेस दिया गया है। Dot safety फीचर्स Skoda Slavia को सेफ्टी फीचर्स के मामले में बेहतर बनाने के लिए कंपनी ने कोई कसर नहीं छोड़ी है।
सेफ्टी के मामले में स्लाविया अपने से महंगी सेडान कारों को भी टक्कर देती है। ये है स्कोडा स्लाविया में मिलने वाले कुछ प्रमुख सेफ्टी फीचर्स। छह एयरबैग, एबीएस के साथ EBD, traction control, electronic stability program, hill start assist और hill hold control, electronic differential के साथ एंटी स्लिप रेगुलेशन और motor slip regulation, roll over protection, ISOFIX. ऐसे युग में जहां निर्माता एसयूवी को अपनी प्राथमिकताओं में सबसे ऊपर रखते हैं, स्कोडा अपनी जड़ों से जुड़ी हुई है और ग्राहकों के लिए एक और खूबसूरत सेडान लेकर आई है। स्कोडा स्लाविया देखने में बहुत आकर्षक है और प्रीमियम भी लगती है। यह काफी बड़ी है और इसमें बहुत सारी सुविधाएं भी हैं। डॉट स्कोडा स्लाविया की कीमत बहुत प्रतिस्पर्धी होने की उम्मीद है। अगर इसके पावर और परफॉर्मेंस को ध्यान में रखें तो यह बिल्कुल स्पष्ट है कि स्कोडा स्लाविया अपने सेगमेंट में सबसे अच्छी वैल्यू फॉर मनी सेडान होगी। भारतीय बाजार में स्लाविया का मुकाबला हुंडई वरना, मारुति सुजुकी सियाज और होंडा सिटी से है। डॉट हम जल्द ही स्कोडा स्लाविया का कंप्लीट रिव्यू लेकर आएंगे और बताएंगे कि यह सेडान हमें चलाने में कैसी लगी और आपको खरीदनी चाहिए या नहीं। ऑटोमोबाइल से जुड़ी अन्य खबरों को जानने के लिए सब्सक्राइब करें।